तो चलिए अब आपको सीधे ले चलते हैं राज़ानी जैपूर के SMS Medical College में जहां Medical के स्टुडेंट NMC का विरोध कर रहे हैं तुमाई इस मामली को लेकर हमारे समधादा रहमतुल्ला खान हमारे साथ सीधे लाइव जुड़ेवें जी रहमतुल्ला क्या कुछ मागे हैं स्टुडेंट की क्यों विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं कि देखे लोक सबामें जो एनम से बिल लाया गया उसके विरोध में Medical Student यहां पर Medical College पर विरोध कर रहे हैं पॉल इंडिया मेडिकल इस्टुडेंट एसुशन के बैनर तले यहां विरूध हो रहा है डॉक्टर पंकज सिंग जो राष्ट्य उबाद दैक्स है इस एसुशन के और डॉक्टर जितंदर सियाम हमारे साथ दोनों बुजे निसम बात करेंगे एनम से बिल का किस तरह से व कोई वी गॉर्मेंट विचेज नोवन टू रूल इस पावरलेस गॉर्मेंट आज अगर जंता विरोध में आती है तो मैं समझता हूं कि यह बहुत बड़ी शेम की बात है एनम सी बिल लेके आए और एनम सी बिल मैं समझता हूं कुछ और नहीं सामत वादी को पढ़ावा देने की एक दूसरी नहीं रणनीती है इससे पहले भी डॉक्टर्स हमेशा बिना किसी मेडिकल परिक्षा के पीजी में आयकरते थे लेकिन लगबग 40 साल से यह प्रता धीरी धीरे बंद हो गई क्या चाती है यह हमारी समझ से बाहर है क्या फिर से वही परताव वापिस लाना चाती है जिसमें के आयोग्य चिकित्सक करेंगे मैं समझता हूं कि इस चीज का जितना भी बहिसकार किया जाए कम है अगर आज हमारी मांगे नहीं मानी गई तो हम लोग सड़कों पर करेंगे और चिकित्सा से वाँ को परेलाइज करेंगे एनमसी बिल से क्या नुक्सान क्या होगा इस्टुडेंट्स को सबसे पहला नुक्सान कि आयोग्य चात्र पीजी में आएंगे क्योंकि एक अब्जेक्टिविटी जो की नीट परिक्षा के थुरू एस्टबिश की ग यह एनमसी के अंदर ढ़िए उस कमेटी के अंदर सिर्फ दो या तीन डॉक्टर से बाकि सारे के सारे बीरोक्रोट्स बहुत इंटेलिजन्ट नेग्ने डॉक्तर कर दर्थ स्रप्षर को एक अच्छी भागिजारी मिलने चाहिए तभी यह सक्सेस्फुल हो पाएगा वितल् नीतियों का हमेशा और इंडिया मेडिकल एसोसेशन ने समर्थन किया और करता रहेगा बट इसमें कुछ पॉइंट है जिनका हम विरोध कर रहे हैं जो डिग्री 6 साल की होती उसको 6 महने में कैसे कंप्रीट कर सकते हैं यह हम सरकापके मादम से सरकार से भी कुछना चाहते हैं वो सरकार आपके माधियम से एक बात और पूछना चाहता हूँ, छे महने में जो वेक्ती ट्रेंड हुआ है, क्या उससे जतने भी मिनिस्टर हैं, जो पाली अमेंड में बैठे हैं, इसमें बैस कर रहे हैं, इसको लाना चाहते हैं, वो इलाज कराएंगे गया, यह सबसे अग्जिट एक्जाम देंगे, उसके अंदर फिर कॉम्पिटिशन है, हम कॉम्पिटिशन के लिए कोई मना नहीं करें के कॉम्पिटिशन हम दुबारा भी पास कर सकते हैं, लेकिन जो यह एक्जिट एक्जाम है, उसमें यह है कि भाई यह दुबारा यह प्रैक्टिकल के भी होंगे, सब्जेक्टिव टाइप का होगा, तो उसके अंदर जिसकी अप्रोच होगी, वो अपने माक्स वकिरा बढ़वा लेगा, जिनकी नहीं होगी, वो नहीं बढ़वा सकते, तो यह एक तरह से करप्शन ही है, दूसरी चीज़ कि यह लोग ब्रिज कोर्स लेके आ लोग उसके बाद बराएं बड़ाबर होई जाएंगे, अब स्टूडेंट्स के लिए तो यह गलत है, हालां कि यह चीज ना पेसेंट्स के लिए पेसेंट्स जो लोग हैं, उनके लिए भी गलत है, उनको कितनी अच्छा ट्रीटमेंट कर पाएंगे, वो जो ब्रिज कोर्स हैं, यह हमारे बराबर, MBBS के बराबर हो जाएंगे, सर इस से हमें जितनी दिक्कत है, वो तो ठीक है, पेसेंट्स हो कितनी दिक्कत होगी, अगर कल को कोई पेसेंट्स मर जाता है, यह फिर ट्रीटमेंट नहीं हो पाता उसका अच्छे से, तो फिर यह हमारा डॉक्टरी का पेस्टा जो इतना बदनाम हो, वैसे ही बदनाम है अल्रडी, रेजिटेंट्स पा आई दिन अटेक हो रहे हैं, अगर यह यह चीज़ और हो गई, तो फिर कितनी, हमारी पूरी मेडिकल प्रेटरिटी खराब हो जोईगी, इस सरकार को समझना चाहिए, इसमें प्रावधान पूरे देश भर में किया जारा, आज कई स्तानों पर कई राज्यों में, आज जो डॉक्तर हैं, वो कई हर्ताल पर भी बैटें, तो आप से जाना चाहिए, कि आप जो स्टुडेंट्स हैं, डॉक्तर से उनसे पूछें कि अगर सरकार आगे जाके उनकी इस मांग को नहीं मा अस्सेशन हमेशा ही शांतिपूर्ण धंक से विरोध करने का समर्थन करती हैं, तो हम भोग भी उसी परिपाटे को निभाते हुए, आज बढ़े ही सड़कों पर उतरने के लिए मजबूर हैं, लेकिन हम कोई भी इंसात्मा कारवाई नहीं करेंगे, सबसे पहले हम लोगों चिकित सा सेवाओं को भाइसकार और मेडिकल फैसिलिटीज को पैरलाइज करना भी डॉक्टर कर सकते हैं, अगर गौर्नमेंट हमारी मांग नहीं मांती हैं तो बिल्कुल आई उस जिस दर से बता रहे हैं, इसमें एक सबसे बड़ा पॉइंट यह है, कि एनमसी बिल से जो एमईबियस करने के बाद में उनको एक्स्ट्रा एक्जम दिया जाना होता है, दूसरा इसमें ब्रीज कोर्स को जोड़ा गया है, ब्रीज कोर्स क्या होता है कि क कुछी थोड़े वक्त में अगर वो एमईबियस के बराबर आ जाते हैं, दोनों को वो उसके बराबर योगे ने होते हैं, फिर भी उनको सेवा हैं और उनको यही सेवा देनी पड़ती है, जो एमईबियस डॉक्तर देते हैं, इस तरह का इनको विरोध है, पुरे देश में जा रहा है, और इंडिया मेडिकल इस्टुटेंट एसुटेंट इसे ने इनके बेने तरह किया रहा है, अब आगे इनका यही कहना, अगर सरकार यह मांगे नहीं मानती है, अगर इनका इसको बिल को डॉप नहीं करती है, तो जो है उगर आंदोलन किया जाएगा, जी आई अभी तक उनकी नजर इस पर नहीं पड़ी है, लगातार जैसे मेडिकल की यह स्टुटेंट लगातार विरूत करें, तो अभी तक क्या जो अधिकारी उन्होंने इनकी एक भी नहीं सुने, इस बात का कोई सुद्ध नहीं है, बिलकुर यही पूछने चाहेंगे, डॉक्ट की बात सुने, तो यह एक बहुत दुर्भाग्यपूर्ण स्थिती है, जो कि एक प्रजात अंतर में इस तरह का काम नहीं होना चाहिए, जब कोई भी एक पढ़ाली का समाज सड़कों पर उतरने इस पर मजबूर होता है, उसमें कहीं न कहीं खामियां सरकार की या अधिकार सब्सक्राइब करें, खुद पहल करें, खुद बढ़ाएं आगे, इनकी समस्चा को सुनने के लिए और उनको सॉल्व करने के लिए, व्रोध से पहले आपने कभी एक दिकरियों से आपने इस बारें बाचित की, इस में कई बार हमारी हेल्थ मिनिस्ट्री में बात हो चुक अगर कोई भी जो नॉन मेडिकल शक्स है, उसको लाइसंस देकर वो बिना किसी चीज के उसको बिना किसी जानकारी कि वो किसी भी चीज की दवाई लिख सकता है, तो कहां तक यह सही रहेगा, आप डॉक्तर से जानिए बिल्कुल यही सवाल निसे करेंगे, उनसे पहले जो बता रहे हैं, जैपी नड़ाजी से आपके बात हुई थी, उनसे में बोला गया थे का आप जिस पॉइंटों का ब्रोध कर रहे हो, तो पूरे अनमसी बिल का कर रहे हैं, फिर भी हमनों नों कहा कि ठीक है, आप बिल ल सवाल है कि एनमसी बिल, यह जब उनको बराबर दर्जाज दिये गया है, वो मेडिसन लिखेंगे और दूसरे डोक्टर लिखेंगे, उसमें कितना जो फर्क रहता है और कितना कहीं नुकसान दाइग रह सकती है, एक बहुत ही सावन्ने साधारन आईक्यू वाला आदमी भी समझ सकता है, कि साड़े-पांच, छे साल के अंदर कठोर परिश्रम के बाद एक जो मेडिकल डॉक्टर अम्बीबिस करके आता है उसकी योगता में, और छे महीने के ब्रिज कोर्स करने वाले व्यक्ति की योगता में कितना अंतर होगा, आज इस से नकेवल डॉक्टर की छ समझ वाला डिसीजन है, आपका क्या अनुबाव क्या बताएंगे कि जो दवाई लिखने का जो तरीका होता है पेसेंट पर कितना परवब पड़ेगा, देखो में बात यह है कि अगर उन्होंने सही ट्रीटमेंट नहीं लिखा तो जो यह अभी अभी दक जो भी दवयां च पर वो लोग 6 महीने का कॉर्स करके आएंगे तो इन चीजों में और बढ़ावा मिलेगा, जी आई उसी, फिलाल इस तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, तो आपको अदादी कि एनमसी बिल्को पास करने के लिए लगातार, जो पूरे देश बर में डॉक्तर रे लगातार इस बिल्को पास कराने को लेकर विरूत कर रहे हैं, अब देखने वाली बात यह होगी कि सरकार कब तक इस ओर ध्यान ले पाएगी